नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका rice smart के यूट्यूब चैनल में। मैं हिमांशु यादव हाजिर हूं। अब आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे polity के प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से क्वेश्चंस और साथ ही साथ उनके बारे में जानेंगे बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी जानकारी। जी हाँ, और हाँ, मैं आपको एक बात जरूर बता दूं, अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं सीएचएसएल का तो आपके लिए बहुत ही बेहतर सेशन होने वाला है। साथ ही साथ एमटीएस दिल्ली पुलिस का एग्जाम आपका है तो भी टेंशन की कोई बात नहीं, क्योंकि यही आपका काम करने वाला है। polity में कुछ बदलता है नहीं, आईएएस का हो या पीसीएस का, ssc का हो, सीजीएल का हो, सीएचएसएल का हो, आर्टिकल नंबर 52 भारत के राष्ट्रपति का है तो भारत के राष्ट्रपति का रहेगा, कोई बात नहीं, रहेगा या नहीं रहेगा। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस सेशन में, जहां पर हम लोग बात करेंगे बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन आपके समक्ष रखता हूं, फटाफट चलेगा। पहला क्वेश्चन आ जाओ भाई, यस। और हाँ, अगर आपने हमारा अब तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज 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 आप लोग हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस एप्लीकेशन की जो खास बात है वो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि यहां पे आपको नया बैच मिलने वाला है। किसका? कंप्लीट ssc सोल्यूशन बैच। जी हाँ, इसमें आपको डेली आपको मिलने वाली तीन घंटे की क्लास, स्टडी मटेरियल मिलेगा, डेली क्लास मिलेगा, वीकली असाइनमेंट मिलेगा, मंथली एग्जाम बेस्ड टेस्ट होगा, सेमेस्टर टेस्ट होगा, डाउट क्लियर होगा और जेनरिक टॉपिक पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। कुल मिला के आपको मैथ्स मिल जाएगा, आपको रीजनिंग मिल जाएगा, आपको इंग्लिश मिल जाएगा और आपको क्या मिल जाएगा, जीएस मिल जाएगा इस बैच में। और इस पर आपको यूज करना है एच वाई फाइव हंड्रेड कोड, आपको ये बैच पड़ जाएगा सत्रह सौ निन्यानवे रुपए का, बहुत ही सस्ता, सत्रह सौ अस्सी के आसपास पड़ेगा, निन्यानवे तो बस मैंने लिख दिया। हाँ, मिलेगा कहां से? rice smart hindi का अपना एप्लीकेशन है, यहां से मिल जाएगा। अगर आपको दिक्कत है डाउनलोड करने में, परचेज करने में दिक्कत आ रही है तो एक नंबर दिया हुआ है eight two eight two eight two seven zero nine nine पर आप कॉल कर लीजिएगा और बात कीजिएगा कि मुझे बैच लेना है, हिमांशु सर ने मुझे बताया, आपको बैच दिलवा दिया जाएगा, जहां पर आपको सब कुछ मिल जाएगा बेहतरीन ढंग से। क्लासेस बिल्कुल फिक्स हैं, उसके आधार पर आपका टॉपिक उसी निश्चित समय पर क्लियर करवा दिया जाएगा। चलेगा, ये बातें तो होती रहेंगी। अब हम लोग बात करते हैं पहले अपने क्वेश्चन की। स्वतंत्रता सेनानी सुचेता कृपलानी किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी? Freedom fighter Sucheta Kripalani become the first women chief minister of which state? आसान सा क्वेश्चन है, यस, आसान सा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के बारे में आपको बताना है। फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, जो लोग अभी जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। मेरी रील्स भी आ रही है, रील्स भी आप लोग जरूर देखिएगा। और हाँ, रात को साढ़े नौ बजे क्लास होती है, उसे भी जरूर देखिएगा। hansraj sir के साथ मैच देखिएगा शाम को पांच बजे, सुमित बवेजा सर के साथ देखिएगा ग्यारह बजे, साढ़े छह बजे देखिएगा shyam asare sir के साथ रीजनिंग आठ बजे सुबह, current affairs जरूर देखिएगा अखिलेश अवस्थी सर के साथ। आइएगा, हम लोग बात करते हैं यहाँ पे पहले मुख्यमंत्री शब्द पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि आ गया है तो करने में क्या जाता है। आ जाओ भाई, मुख्यमंत्री बाबू लोगों को पढ़ाते हैं मुख्यमंत्री, थोड़ा सा मार्कर, थोड़ा सा पेन और हेडिंग डालते हैं चीफ मिनिस्टर। देखिएगा, चीफ मिनिस्टर का मतलब क्या होता है? चीफ मिनिस्टर का मतलब होता है कि पेन दिख रहा है ना, हाँ ठीक है दिख रहा है। ये क्या होता है? राज्य की जो कार्यपालिका है, राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक प्रमुख होता है। क्या होता है? वास्तविक प्रमुख होता है। और नाम मात्र का प्रमुख कौन होता है? गवर्नर होता है, राज्यपाल होता है। अगर मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर की बात करें तो इसका आर्टिकल 163 में कहा गया कि प्रत्येक राज्य का एक क्या होगा? प्रत्येक राज्य का राज्यपाल होगा। प्रत्येक राज्य का क्या होगा? प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आर्टिकल नंबर 164 में कहा गया राज्यपाल मिल तो जाएगा बट आएगा कहां से? तो कहा गया राज्यपाल की नियुक्ति होगी। क्या होगी? राज्यपाल की अपॉइंटमेंट होगा, नियुक्ति होगी, प्लस चीफ मिनिस्टर की भी नियुक्ति होगी। यहां पे वैसे तो मुझे चीफ मिनिस्टर पढ़ाना था तो चीफ मिनिस्टर लिखना चाहिए था, बट दोनों की नियुक्ति होती है। की भी क्या होती है? नियुक्ति होती है। यहां पे थोड़ा सा चेंज ये करना है कि आर्टिकल नंबर 164 चीफ मिनिस्टर का है और राज्यपाल की नियुक्ति का आर्टिकल है 155। बस इतनी सी फर्क है। दोनों के आंसर भी अलग अलग हैं। जैसे राज्यपाल की नियुक्ति अगर हम बात करें तो राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। जबकि अगर हम बात करें चीफ मिनिस्टर की तो इसकी नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। चलो एक साथ दो चीजें हो गई, मुख्यमंत्री भी हो गया और राज्यपाल भी हो गया। राज्यपाल बनने के लिए आपकी एज कितनी होनी चाहिए? 35 साल होनी चाहिए। जबकि आपका राज्य का मुख्यमंत्री बनने के लिए एज कितनी होनी चाहिए? 25 साल की एज होनी चाहिए। थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं मुख्यमंत्री बनने की योग्यता पर। आइएगा, चीफ मिनिस्टर बनने की योग्यता क्या होनी चाहिए? अगर आप हमारे देश में बनना चाहे तो देखो, चाहे चीफ मिनिस्टर की हो और चाहे प्रधानमंत्री की, लगभग लगभग सिमिलर ही आपको देखने को मिलेंगे। योग्यता वही है जो विधायक की योग्यता है। विधायक हो या छह माह में क्या हो जाए, छह माह में विधायक बन जाए। अब विधायक कहां का बन सकता है? चाहे तो विधानसभा का बने, चाहे तो विधान परिषद का बने। अगर है उनके राज्य में विधान परिषद तो चाहे विधानसभा का बन जाए, चाहे विधान परिषद का बन जाए। अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो छह महीने के अंदर बन जाए तो हम उसे बना देते हैं या बनने की योग्यता हो। याद रखेंगे कि वही व्यक्ति हमारे देश में सांसद बन सकता है, हमारे देश में विधायक बन सकता है जो क्या हो, भारत का नागरिक हो। क्या हो? भारत का नागरिक।
दरअसल हम यहां पे बात कर रहे हैं विधायक बनने की योग्यता, क्योंकि जो विधायक बन सकता है वही मुख्यमंत्री बन सकता है। और इस बारे में आर्टिकल नंबर 173 प्लस 191 दो आर्टिकल का यूज किया जाता है। आर्टिकल नंबर 173 में कहा गया भारत का नागरिक होना चाहिए और अगर वह विधानसभा का सदस्य बनना चाहता है तो 25 साल, विधान परिषद का सदस्य बनना चाहता है तो 30 साल की एज उसकी होनी चाहिए। उम्र कितनी होनी चाहिए? 25 और 30। इसके बाद आर्टिकल नंबर 191 में कहा गया पागल, मेंटल, दिवालिया, हैंडीकैप नहीं होना चाहिए। ऐसी कुछ बातें यहां पर लिख दी गई। तो कुल मिला के विधायक की जो योग्यता है वही योग्यता आपकी किसकी हो जाएगी? मुख्यमंत्री बनने की योग्यता हो जाएगी। आप विधान परिषद के सदस्य हो या आप विधानसभा के सदस्य हो, फिर भी आप बन सकते हो क्या भारत के किसी भी राज्य के, जिस राज्य के आप हो। ऐसा नहीं है कि यूपी की आप विधानसभा और आप मुख्यमंत्री कहां के बन जाओ, कर्नाटक के, जहां के हो वहीं के आप बनोगे तभी आपका ये होगा। ठीक है, ओके, दैट्स ऑल। अब क्वेश्चन हमारा क्या था, स्वतंत्रता सेनानी सुचेता कृपलानी किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? तो नो डाउट इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। याद रखेंगे सरोजिनी नायडू, यह भी भारत की पहली महिला राज्यपाल हैं और यह भी कहां की हैं, यह भी उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी। आर्टिकल मुख्यमंत्री का आर्टिकल क्या है, 163 और 164। 64 में नियुक्ति की बात की गई है कि राज्यपाल नियुक्त करेगा और इसकी योग्यता के मतलब पद के बारे में कि प्रत्येक राज्य का मुख्यमंत्री होगा, आर्टिकल नंबर 163 में दिया गया। तो इस क्वेश्चन का तो बहुत बेसिक सा सिंपल सा आंसर हो जाता है। आपको राज्यों के मुख्यमंत्रियों के नाम याद रखने चाहिए, जैसे पेमा खांडू कहाँ के मुख्यमंत्री हैं, एम के स्टालिन कहाँ के मुख्यमंत्री हैं, जैसे आपको याद रखना चाहिए कि सी एम सिद्धरमैया कहाँ के मुख्यमंत्री हैं, आपको याद रखना चाहिए नवीन पटनायक कहाँ के हैं, आपको याद रखना चाहिए ऐसे सभी मुख्यमंत्रियों के नाम। चलिएगा अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। सुचेता कृपलानी जो थी ना, इनके पति का नाम था जेबी कृपलानी, जगन्नाथ दास भगवान नाथ दास कृपलानी। बहुत सीधे थे ये लोग, बहुत सीधे साधारण लोग थे। भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में मंत्रियों की एक परिषद होगी जिसकी संख्या विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या के अधिक नहीं होगी। दरअसल 69th नंबर का संशोधन किया गया, साल था 1991 का, और इसमें किया क्या गया, दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश माना गया।
और इसके लिए आर्टिकल बनाया गया दो सौ उनतालीस ए ए, डबल ए आर्टिकल बनाया गया, दो सौ उनतालीस ए ए करके आर्टिकल बनाया गया। किसके लिए बनाया गया? ये बनाया गया आपका दिल्ली के लिए, और दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया। साथ ही साथ दिल्ली को क्या किया गया, दिल्ली में विधानसभा बनाई गई जिसमें सत्तर सीटें थी। कितनी सीट है? सत्तर सीट दिल्ली की विधानसभा में है। और ये जो दिल्ली है यहां पर जो मंत्री होंगे, मंत्रियों की संख्या कितनी होगी, तो मंत्रियों की संख्या के बारे में बताया गया कि टोटल का टेन परसेंट विद चीफ मिनिस्टर होगी, अर्थात अरविंद केजरीवाल जी के साथ अलग से छह लोग और मंत्री ज्यादा से ज्यादा हो सकते हैं। तो जाहिर सी बात है सात मंत्री होंगे। क्यों सात मंत्री होंगे? क्योंकि टोटल का टेन परसेंट और सत्तर सीट है, तो जाहिर सी बात है कितने मंत्री हो सकते हैं, सात मंत्री हो सकते हैं। दिल्ली का अपना एक हाईकोर्ट भी है, केंद्र शासित प्रदेशों के भी अपने हाईकोर्ट होते, कुछ के हैं कुछ के नहीं है। तो जो किसी अगर उसका प्रॉपर हाईकोर्ट नहीं, जैसे दादर नागर हवेली का अपना नहीं है, तो वो किसी न किसी राज्य के हाईकोर्ट के साथ अपना काम चला रहे हैं। तो यहां पर दिल्ली एकमात्र ऐसा हाईकोर्ट है, राज्य है जिसका एक अपना हाईकोर्ट है। और याद रखेंगे केंद्र शासित प्रदेश का हाई कोर्ट आर्टिकल है 241। आर्टिकल नंबर 241 में कहा गया कि राज्यों के जो केंद्र शासित प्रदेश है उनके हाई कोर्ट अपने अपने होंगे। बस इस क्वेश्चन में इतना ही, सही आंसर है दस प्रतिशत। किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या तो बताते चलिएगा। मेरा नाम है हिमांशु यादव और आप देख रहे हो इस समय polity के बेहतर खूबसूरत क्वेश्चंस। रात साढ़े नौ बजे भी मिलूंगा, वहां पर भी याद रखिएगा मुझे मंडे टू सैटरडे क्लास होती है और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए आगे, ओके चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते भाई। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? दिल्ली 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 दूर नहीं, यस। शाम को साढ़े छह बजे shyam asare sir के साथ आप जुड़िएगा रीजनिंग के लिए, रीजनिंग के मैजिक देखिएगा। और इसके बाद विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या, जस्ट मैंने अभी आपको बताया, देख लीजिएगा क्या बताया भाई। हम्म, हम्म, हम्म। विधान परिषद के लिए 30 साल, विधानसभा के लिए 25 साल। ये बात कही कहां गई है? आर्टिकल नंबर 173 में कही गई है। ऐसा पढ़ाओ कि एक साथ 15-20 क्वेश्चन का कांड हो जाए, तब तो मजा भी है। तो याद रखेंगे भाई, मैं यहां पे फिर से कहूं तो लिख देता हूं, विधान परिषद का सदस्य बनने की योग्यता, पहली योग्यता क्या है? भारत का नागरिक हो, दूसरी योग्यता क्या होनी चाहिए? 30 साल की आयु होनी चाहिए। और तीसरी योग्यता क्या होनी चाहिए? लाभ के पद पर ना हो, मतलब डॉक्टर, मास्टर, टीचर, इंजीनियर, सरकारी सैलरी उसे प्राप्त नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा पागल, दीवालिया या बाकी चीजें नहीं होनी चाहिए। सजा दो साल से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए, दो साल से ज्यादा का पनिशमेंट, सजा नहीं होनी चाहिए। अगर दो साल से ज्यादा की सजा है तो सजा समाप्त होने के बाद छह साल तक कोई चुनाव नहीं लड़ सकता। और हाँ, अगर महिलाओं से रिलेटेड कोई सजा मिली है, अनुसूचित जाति से, अस्पृश्यता से संबंधित कोई सजा मिली है तो आजीवन चुनाव नहीं लड़ सकता है। ट्रायल वाली बात अलग है, बट चुनाव नहीं लड़ पाएगा। ये सारी बातें आपकी आर्टिकल नंबर 173 और 191 में कही गई हैं। तो इसका भाई सही आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट कर दो, फटाफट कमेंट कर दीजिएगा, आगे चलते हैं। विधान परिषद की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? मैक्सिमम का कोई टेंशन नहीं है। हाँ, कार्यकाल कितने दिन का है ये जरूर आप एक बार नोट कर लें तो अच्छा रहेगा। इनका जो कार्यकाल होगा, कार्यकाल पांच साल का विधानसभा का, छह साल का विधान परिषद का होता है। ये कार्यकाल जरूर याद रखिएगा। विधान परिषद का पूछ रहा है तो ये वाला छह साल का कार्यकाल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, भारत के उच्चतम न्यायालय के लिए निम्नलिखित में से क्या सही है? सुप्रीम कोर्ट के लिए which among the following is true for the Supreme Court of India? Supreme Court के लिए क्या सही है बताओ भाई। संघीय न्यायालय, अपीली न्यायालय, संविधान का रक्षक, guardian of the constitution, court of appeal और फेडरल कोर्ट, संघीय न्यायालय। सबसे पहले बात करें संविधान का संरक्षक, तो भाई सबको पता है कि हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है वो संविधान का संरक्षक है और संविधान की अंतिम व्याख्या करने का अधिकार भी सुप्रीम कोर्ट के पास ही है। तो ये बात तो सही है। अपील करने की बात करें तो आपने सुना होगा आर्टिकल नंबर तीन, सॉरी, एक सौ बत्तीस और आर्टिकल नंबर 134, आर्टिकल नंबर 131, इन आर्टिकल के तहत दीवानी मामले में, फौजदारी मामले में आप अपील कर सकते हो। यहां पे क्या कर सकते हो? अपील कर सकते हो। किस मामले में? दीवानी मामले में, और आप कर सकते हो फौजदारी मामले में।
क्रिमिनल केस में और सिविल केस में आप यहाँ अपील कर सकते हो, बट जब हाई कोर्ट रिकमेंड करेगा तभी आप अपील कर सकते हो। और कोई जनहित का मामला है तो भी अगर सुप्रीम कोर्ट अपनी इच्छा चाहे तो ले सकता है। इसके बाद आपका अगला क्या बचा? अगला बचा आपका संघीय न्यायालय। फेडरल कोर्ट का मतलब क्या हुआ कि जहां पर सेंट्रल के साथ स्टेट दोनों लोग मिलकर काम करें। और आपको अच्छे से पता है कि जो सुप्रीम कोर्ट होता है ये हमारे भारत के लिए काम करता है। भारत का मतलब ये भारत के गांव के लिए भी काम करेगा, भारत के जिले के लिए भी काम करेगा, भारत के राज्य के लिए भी काम करेगा और ये भारत के केंद्र सरकार के लिए भी काम करेगा, अर्थात सभी क्षेत्रों में ये काम करता है। और जब कोई भी कार्य केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिलकर करती है तो उसे संघात्मक व्यवस्था कहा जाता है। अर्थात यहां पर यह भी सही है, यह भी सही है, यह भी सही है, तीनों सही हैं, तो ऑल ऑफ the above हो जाएगा, ऑल ऑफ the above हो जाएगा। हाँ, कुछ चीजें आपको जाननी जरूरी है सुप्रीम कोर्ट के बारे में, आपको मैं यहां पे बता देता हूं, आगे आने वाले क्वेश्चंस में भी हमें समझना पड़ेगा। यहां पे सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल क्या है? सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल है 124। सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या कितनी है? 33 प्लस 1, और एक जो है इनका नाम है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और इनका नाम है डी वाई चंद्रचूड़। इनके पापा why we Chandrachud भी क्या थे? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। ये 50वें न्यायाधीश हैं, 50वें मुख्य न्यायाधीश हैं। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना वैसे तो 1773 रेगुलेटिंग एक्ट के तहत हुई थी, बट यहां पर जो स्थापना होती है आजादी के बाद वो होती है 26 जनवरी 1950 को। और इसने जो कार्य अपना शुरू किया, कार्यभार मतलब काम करना शुरू किया या कार्य प्रारंभ होता है 28 जनवरी 1950 को। इसमें एक प्लस सात जज होते हैं, जिनमें से एक का नाम क्या होता है? हीरालाल जय कानिया, एच जे कानिया। और सुप्रीम कोर्ट है कहां पर? सुप्रीम कोर्ट है दिल्ली में। सुप्रीम कोर्ट कहां है? दिल्ली में। और इसका सब कुछ आर्टिकल 124 में नियुक्ति वगैरह सब कुछ, पावर्स बस अलग में है, अदरवाइज इसका, इसकी योग्यता, कार्य, कितने दिन काम करेगा। सुप्रीम कोर्ट का जो जज होता है उनका जो समय होता है 65 साल की आयु तक। एक बार नियुक्त हो गए तो तब से लेकर जब तक इनकी आयु 65 साल नहीं हो जाएगी तब तक इनको हटाया नहीं जाएगा। ये बिल्कुल सच है, सच ही कहा। चलो अब हम लोग चलते हैं, सॉरी, अपने उस सेशन में जो हमारा क्वेश्चन था, तो इसका आंसर तो यही होगा। और थोड़ा सा बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन पर।
न्यायाधीश कब तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? न्यायाधीश, जज, अगर हाई कोर्ट का है तो बासठ साल, सुप्रीम कोर्ट का है तो पैंसठ साल तक। हाई कोर्ट का जज है तो बासठ साल की आयु है, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं तो पैंसठ साल की आयु है, बस। पांच साल का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है क्योंकि चुनाव तो लड़ना है नहीं, तो पांच साल का कोई मतलब नहीं है। कार्यकाल राष्ट्रपति द्वारा निश्चित किया जाएगा? बिल्कुल नहीं, राष्ट्रपति द्वारा नहीं, संविधान द्वारा निश्चित कर दिया गया ऑलरेडी पहले से। और कार्यकाल संसद द्वारा निश्चित किया जाएगा? कतई नहीं, जब तक कि वो रिटायर नहीं हो जाते तब तक रहेगा। रिटायरमेंट का अपना एज होता है, जैसे आप टीचर बनोगे सरकारी तो आपका साठ साल में रिटायरमेंट है, हाई कोर्ट के जज बनोगे तो बासठ साल रिटायरमेंट है, सुप्रीम कोर्ट के बनोगे तो पैंसठ साल, उनका तो अपना एज ही है, तो एज के हिसाब से। हाँ, जिनमें पांच साल वाला कॉन्सेप्ट है उनमें फिर लाइफ टाइम तक आप बन भी सकते हो, पंचानवे साल तक आप प्रधानमंत्री बन सकते हो, सौ साल एक सौ बीस साल तक प्रधानमंत्री बन सकते हो, जब तक जिंदा रहो तब तक बन सकते हो, क्योंकि चुनाव लड़ोगे, चुनाव जीतोगे, और जब चुनाव जीतोगे तभी आप बनोगे, नहीं तो कोई बात ही नहीं। अगला क्वेश्चन क्या है भाई? यस, क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये बात आपके लिए। आपको मैं बता दूं, स्टैटिक जीके अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप गूगल में, यूट्यूब में कहीं भी सर्च कीजिएगा static GK by Himanshu Yadav, बस आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। अब तक हमने 75 से ज्यादा वीडियो अपलोड कर दिए हैं। शुरुआत के जो 50 वीडियो हैं उनमें डेली मैंने 100 क्वेश्चंस करवाए हैं। और हाँ, अगर आप ssc के खास एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ssc chsl cgl MTS, तो आपको वीडियो नंबर 36 से देखना है। वीडियो नंबर 36 में क्या है कि यहां पे मैंने लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर कराए 2022 और 2023 के क्वेश्चन, तो वही क्वेश्चन 2023-24 में आगे आने वाले जो 2022 में आए हैं, तो आप ये वीडियो जरूर देखिएगा। और अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, आपको लगता है मुझे जीएस और अच्छे से डिटेल में पढ़नी, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ऊपर से जा रहा है, तो फिर आप वीडियो नंबर 1 से देखिएगा, क्योंकि मैंने वीडियो नंबर 1 में बेसिक कराना शुरू किया है, तो वहां से आपको बेसिक से समझ में आ जाएगा। जहां पर आप चाहते हो वहां से देखिएगा, बट इस पूरे सेशन को जरूर देखिएगा। यहां का जो कंटेंट है बहुत ही धांसू है, उम्दा है, बेहतर है, खूबसूरत है। चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन, लोक अदालतें किसके अधीन बनाई गई थी? लोक अदालतें जो बनाई गई वो किसके अधीन बनाई गई? चलेगा, फटाफट बताइएगा।
कानूनी सुलह अधिनियम के तहत, विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम के तहत, न्याय अधिनियम प्रशासन के अधिनियम के तहत और मध्यस्थता सुलह अधिनियम के तहत बनाई गई थी। इसे किसके तहत बनाया गया था? इसे लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम के तहत बनाया गया था बयासी में। सरल सा क्वेश्चन था। दो राज्यों के बीच विवाद सर्वोच्च न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार में आता है? सुप्रीम कोर्ट के अपने पावर का एक एरिया है, मतलब उसकी पावर को हम कई पार्ट में डिवाइड करते हैं, जैसे राष्ट्रपति की विधायी शक्ति, कार्यपालिका शक्ति, न्यायिक शक्ति। तो उसी तरह से सुप्रीम कोर्ट की जो पावर्स है उनको भी हम कई पार्ट में सेग्रीगेट करते हैं। जैसे अपीलीय, अपील का मतलब क्या हुआ कि आप यहां पर अपील कर सकते हो, और अपील किस मामले में करोगे? तो अपील का मतलब आप दीवानी मामले में कर सकते हो, आप फौजदारी मामले में कर सकते हो। मतलब क्या हुआ, हाई कोर्ट लिख कर दे कि आप सुप्रीम कोर्ट अपील कर सकते हो तो ही आप अपील कर सकते हो दीवानी और फौजदारी मामले में, अदरवाइज आप अपील नहीं कर सकते हो, सीधे अपील करने का पावर है ही नहीं। विशेष का मतलब क्या हुआ कि राष्ट्रपति जो संसद है वो अपने पास कुछ पावर रखता है, राष्ट्रपति कुछ पावर रखता है, तो सेम इसी तरीके से आपका सुप्रीम कोर्ट भी अपने पास कुछ स्पेशल पावर रखता है, वो स्वमोटो जारी करता है। भाई इसको मैं खुद देखूंगा। जैसे मान लीजिएगा कि ये जो आपका आ, क्या बोलते हैं, भारत में जो राज्य हैं वो क्या करते हैं, उनके ऊपर लोन बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो चुनाव आते ही अपने राज्य के लोगों को बहुत सारा फ्री में चीज़ें देना शुरू करते हैं, बिजली पानी फ्री में दे दिया। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने स्वयं अपनी तरफ से स्वतः संज्ञान लिया, एक आदमी ने पीआईएल भी डाला हुआ था कि अब तीन लोगों की कमेटी बनाई गई और वो चेक करेगी कि भाई ये जो आप फ्री में ग्रांट दे रहे हो ये सही है गलत है, यहाँ देश में समस्याएं हैं, लोन बढ़ता जा रहा है और आप फ्री में चीजें बांट रहे हो। तो ये चेक करने के लिए क्या किया गया, चेक करने के लिए कमेटी में तो स्वतः उन्होंने अपनी तरफ से संज्ञान ले लिया, तो उसे स्वमोटो कहते हैं। और एक है आपका सलाहकारी, सलाहकारी मतलब एडवाइजरी या कंसल्ट पावर, ये आपको मिलेगी आर्टिकल नंबर 143 के तहत। जो सुप्रीम कोर्ट है इससे प्रेसिडेंट क्या कर सकता है, किसी भी विधिक मामले में सलाह ले सकता है। सलाह लेना आर्टिकल नंबर 143, और ये ssc का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आर्टिकल नंबर 143 143। इसके बाद आपका आता है ओरिजिनल या मौलिक या मूल, मूल क्षेत्राधिकार, अर्थात ऐसे मामले जो केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में आएंगे बाकी कहीं नहीं आएंगे, उसे कहते हैं अपीली सॉरी मूल क्षेत्राधिकार। अब मूल क्षेत्राधिकार में आपके दो पार्ट होते हैं, एक क्या होते हैं, जैसे कि मान लीजिएगा central versus central, sorry central versus state. जैसे मान लीजिएगा इंडिया का लड़ाई हो जाए यूपी से, इंडिया गवर्नमेंट कहे आयुष्मान योजना लागू करो, यूपी गवर्नमेंट कहे आयुष्मान योजना लागू नहीं करेंगे, तब इन दोनों के बीच में जो विवाद होगा वह विवाद क्या होगा, केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में आएगा और कहीं भी आने वाला नहीं है।
जैसे मान लीजिएगा कि एक राज्य स्टेट और एक दूसरा स्टेट, जैसे यूपी और एमपी में लड़ाई हो जाए चंबल नदी के पानी के बंटवारे को लेकर, तो ऐसे मामले कहां पर आएंगे? ये केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में आएंगे, हाई कोर्ट में ऐसा कोई मामला नहीं जाता। एक होता है समवर्ती, ओरिजिनल में ही, ओरिजिनल में ही एक समवर्ती होता है, जिसका मतलब क्या होता है? फंडामेंटल राइट जैसी चीजें, अर्थात ये राज्य के हाई कोर्ट में भी आ सकती हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी आ सकती है, सुप्रीम कोर्ट में भी आ सकती हैं। ये इसी का मौलिक अधिकार या मूल ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन पावर कहलाता है, जुडिशरी क्षेत्र होता है, और इसका मतलब ये चीजें सुप्रीम कोर्ट में आ सकती हैं। अब क्वेश्चन क्या है? दो राज्यों के बीच विवाद, अर्थात विवाद आपका किसमें आएगा? मौलिक में, ओरिजिनल में, या फिर आपका इसे बोल सकते हो रियल जुडिशरी या मूल जुडिशरी पावर आप सुप्रीम कोर्ट में आता है। प्राथमिक क्षेत्र है, अनन्य अधिकार है, कहीं और भी ये केस नहीं चल सकता, उसे हम बोलते हैं मूल क्षेत्राधिकार सुप्रीम कोर्ट का। तो डी इसका सही हो जाएगा। और चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। संसदों के वेतन का निर्धारण कौन करता है? Who decide the salary of MPs? सांसदों की सैलरी का निर्धारण कौन करेगा? सांसद करेंगे। और सांसद रहते कहां हैं? पार्लियामेंट में। तो कौन करेगा? संसद। सांसदों का वेतन वो स्वयं निर्धारित करते हैं, हमको कितना मिलना चाहिए। तो अच्छी बात है भाई, निर्धारण कर लो, आप ही सरकार चला रहे हो, आपकी जो मर्जी हो सो आप करो। शाम को साढ़े सात बजे घनश्याम सर की क्लास होती है, जरूर देखिएगा। बेहतर फिजिक्स के क्वेश्चन, और आप वीडियोज में भी सर की क्लासेस देख सकते हो। बढ़िया सर पढ़ाते हैं फिजिक्स, आपको घुमा देंगे, बता देंगे न्यूटन के ऊपर सेब क्यों गिरा था। संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान करने का अधिकार किसके पास है? मतलब सदन को भंग करना या सत्रावसान सस्पेंड करना, क्या अधिकार किसके पास है? तो देखिएगा भाई, आ जाइएगा, थोड़ा सा आपको बता ही देता हूं। आर्टिकल नंबर 85 में कहा गया संसद के सत्र, और संसद के हमारे देश में तीन सत्र होते हैं। एक होता है बजट सत्र, एक होता है मानसून सत्र अभी चल रहा है, और एक होता है शीतकालीन जो ठंडी में चलता है, शीतकालीन नवंबर दिसंबर, मानसून जुलाई अगस्त में चलेगा, बजट सत्र फरवरी मार्च में बजट पेश किया जाता है। आर्टिकल 85 में कहा गया दो सदनों के बीच में मैक्सिमम गैप कितने दिन का होगा? छह माह का गैप हो सकता है, सिक्स मंथ का मैक्सिमम गैप हो सकता है, मिनिमम दो महीने का रखने की बात की गई। और इसी में मानसून सत्र बुलाना हो, शीतकालीन सत्र बुलाना हो, बजट सत्र बुलाना हो, तो इसको बुलाने का और संसद सत्र की समाप्ति की घोषणा या लोकसभा को भंग करना, ये तीनों काम किसके द्वारा किए जाते हैं? तीनों काम भारत के महामहिम राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं। संसद को बुलाना हो, सदन के सत्र को बुलाना हो, समाप्त करना हो या लोकसभा को भंग करने का काम जो कि पांच साल में होता है, वो राष्ट्रपति ही करता है, बाकी का और कोई नहीं करता। क्वेश्चन क्या था आपका? क्वेश्चन था संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान कौन करता है? तो राष्ट्रपति करेगा सत्रावसान।
साइन डाई अगर आ जाए तो साइन डाई वाला स्पीकर करता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद द्वारा विश्व संसदीय प्रणाली में से कौन सा अभिनव चर्चा की प्रक्रिया समाविष्ट की गई है? What innovation discussion process has been incorporate by the Indian parliament in the world parliamentary system. विश्व को हमने क्या दिया? जैसे लोकतंत्र है अमेरिका से हमने लिया, और जो आपका लिखित संविधान अमेरिका से लिया, संसद की कार्यवाही कैसे होगी ये हमने कहां से लिया? ब्रिटेन से लिया। तो हमने भी कुछ दिया पूरे विश्व को, और वो क्या दिया? वो हमने दिया 1961 से शुरू हो जाता है आपका जीरो आवर, शून्यकाल। जब घड़ी में 12 बजते हैं दोपहर के, तब सांसद अपने मंत्री से बिना पूर्व सूचना दिए, हालांकि उसमें भी टाइम देना पड़ता है, ऐसे नहीं पूछ सकते हो आप, तो आप अपने मंत्री जी से क्वेश्चन कर सकते हो। इससे लोकतंत्र मजबूत होता है और संसदीय व्यवस्था अच्छी होती है। और इसे नेपाल ने अपने संविधान में शामिल किया है, हालांकि भारत में इसे संविधान में नहीं शामिल किया गया। इसे आर्टिकल नंबर 118 में कहा गया संसद अपने लिए कार्य संचालन के लिए नियम बनाएगी, तो उसी आर्टिकल 118 के तहत इसका प्रयोग किया जाता है। 12 बजे, पहले 11 बजे से प्रश्नकाल होता है, 11 से 12 और 12 बजे शून्यकाल शुरू हो जाता है लोकसभा और राज्यसभा दोनों में। हाँ, ये शून्यकाल राज्य की विधानसभाओं में भी होता है। hansraj sir के साथ मिलिएगा आप लोग, ऑफलाइन बैचेस में भी आप आ सकते हैं। अगर आप मुखर्जी नगर के आसपास रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं तो जरूर आइएगा। क्लासेस होती है मॉर्निंग में 9:30 AM पर hansraj sir के साथ, शाम को भी क्लास होती है 5 बजे। मैथ्स के जादूगर hansraj sir के साथ जरूर जुड़िएगा। सर का 17-18 बार गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन हुआ, सर ने गवर्नमेंट जॉब की। अभी सर के पढ़ाए हुए हजारों हजार बच्चे गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं और rice smart में 1.5 लाख से ज़्यादा बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं गवर्नमेंट एग्जाम में, डब्ल्यू पी सी एस में, स्टेट पी सी एस में, बहुत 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 सारी जगहों पे, वेस्ट बंगाल में, आपका झारखंड, छत्तीसगढ़, असम वगैरह क्षेत्र में बहुत सारे लोग सेलेक्ट हो चुके हैं। दिल्ली में बहुत सारे बच्चे यहाँ पे हमारे पढ़ाए हुए बहुत सारे जगहों पे जॉब कर रहे हैं, तो फायदा लीजिएगा। क्योंकि मैथ्स ssc में मैथ्स और इंग्लिश ही है, इंग्लिश क्रोनी सर करवाते हैं, क्रोनी सर से आप मिल सकते हो, मैम मैम भी आपका यूट्यूब में पढ़ाती हैं, और रीजनिंग shyam asare sir के साथ मिलिएगा। निम्नलिखित में से कौन विधायिका सत्र का स्थगित करने की अधिसूचना जारी करता है? विधायिका यानी कि आपके जो संसद है, बजट सत्र हो, आपका बजट सत्र के अलावा क्या बोलते हैं, मानसून सत्र हो, तो इनको सस्पेंड करना, खत्म करने का काम कौन करता है? तो खत्म करने का काम करता है राष्ट्रपति। भैया काम हो गया, अब छुट्टी में जाओ, कुछ दिन काम करो गांव में, फिर 2-3 महीने के बाद जब सदन शुरू होगा तब फिर आपको बुलाया जाएगा।
यह निर्णय लेने का अधिकार किसको है कि बिल मुद्रा बिल है अथवा नहीं, मनी बिल है या मनी बिल नहीं है, ये पावर किसके पास है कि यह बिल मनी बिल है या नहीं। आर्टिकल नंबर 110 आप पढ़ोगे तो आर्टिकल नंबर 110 में कहा गया धन विधेयक, और धन विधेयक के बारे में बताया गया कि इसको जब राष्ट्रपति के पास लोकसभा राज्यसभा से पास होकर भेजा जाएगा तो ऊपर स्पेशली लिखा जाएगा मनी बिल, अलग से लिखा जाएगा मनी बिल, ताकि राष्ट्रपति उस पर वीटो पावर का प्रयोग ना करे। तो मुद्रा बिल, मनी बिल फाइनल कौन करता है? तो लोकसभा स्पीकर के द्वारा किया जाता है। और जब लोकसभा में इसको प्रस्तुत भी लोकसभा में किया जाता है। जब राज्यसभा जाएगा तो चौदह दिन के अंदर राज्यसभा पास कर दे, अदरवाइज ऐसे ही पास मान लिया जाएगा। संसदीय स्वरूप में सरकार कैसी होती है? मतलब संसद का मतलब एक लोकसभा हो गया, एक राज्यसभा हो गया। और अपने यहां का जो संसदीय स्वरूप है उसमें क्या है कि आर्टिकल नंबर 75 तीन में कहा गया कि हमारी जो लोकसभा है वह, सॉरी, लोकसभा कह रहा हूं, लोकसभा के प्रति आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या होगी, जिम्मेदार होगी, उत्तरदेह होगी, जवाबदेह होगी। किसके प्रति? लोकसभा के प्रति। अगर मंत्री परिषद ठीक से काम नहीं कर रही है तो लोकसभा इनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाती है। देखते हैं क्या कह रहे हैं। विधानमंडल न्यायपालिका का कोई मतलब ही नहीं, पहले न्यायपालिका हटा दीजिएगा। कार्यपालिका विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होती है। कार्यपालिका का मतलब क्या हो गया? जो कानूनों को लागू करते हैं। कानून को लागू कौन करता है? आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। विधानमंडल का मतलब संसद, संसद मतलब लोकसभा, तो ये आंसर तो सही लग रहा है। अगला है विधानमंडल कार्यपालिका के प्रति नहीं, लोकसभा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। बी ऑप्शन ही सही है, न्यायपालिका को कोई मतलब ही नहीं है। याद रखेंगे सामूहिक रूप से लोकसभा कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल किसके प्रति होती है? कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होती है, यस, लोकसभा के प्रति। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, आठ बजे current affairs की क्लास होती है, जरूर जुड़ते हैं, आप लोग देखते ही हो, तो कोई बताने की खास बात है नहीं। अखिलेश अवस्थी सर के साथ इकोनॉमी, बैंकिंग और बाकी का आपका current affairs सब कुछ रहता है सुबह के आठ बजे और रात को साढ़े नौ बजे मेरे साथ। प्रत्येक छह महीने में संसद की स्वीकृति लेकर राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? राष्ट्रपति शासन, प्रेसिडेंट रूल, आर्टिकल नंबर 356 के तहत जब राज्य का शासन सही ढंग से ना चल रहा हो तो राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। और ये जो आपका राष्ट्रपति शासन होता है यह दो साल तक चालू किया जा सकता है। पहली बार में इसे लागू किया जाता है साठ दिन के लिए और इसके बाद इसे आगे छह महीने, छह महीने, छह महीने करके बढ़ाया जाता है। कितने दिन तक? दो साल तक बढ़ाया जाएगा। लेकिन अगर चुनाव कराने की कंडीशन उपलब्ध ना हो, इलेक्शन कमीशन मना कर दे या वहां नेशनल इमरजेंसी लागू हो, तो इसे हम एक साल और बढ़ा सकते हैं, अर्थात मैक्सिमम तीन साल तक प्रेसिडेंट रूल किसी राज्य में लागू रह सकता है। तो आप बोलोगे सर जी पंजाब में तो बहुत दिन तक लागू रहा तब, तो इसका मतलब यह है कि आगे संशोधन करना पड़ेगा संविधान में, तभी वहां पे आगे बढ़ाया जा सकता है।
तीन साल से ज्यादा बढ़ाने के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। हालांकि दो साल तक बढ़ाने के लिए छह छह महीने में रिन्यूअल करते जाओ तो आगे बढ़ता चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राज्य की नीति निदेशक सिद्धांत किसी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किए जाएंगे? मतलब डीपीएसपी नॉट इन्फोर्सिएबल है, यह बात किस आर्टिकल में कही गई है? डीपीएसपी इज नॉट इन्फोर्सिएबल का मतलब क्या हुआ? आर्टिकल नंबर 37 लिखा है, हाँ यस, आर्टिकल नंबर 36 में कहा गया राज्य की परिभाषा, अर्थात डीपीएसपी राज्य के लिए है। राज्य का मतलब केंद्र सरकार, लोक, राज्य सरकार, विधानमंडल, आपके संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गवर्नर, मुख्यमंत्री और आपके जो भी लीगल अथॉरिटी है सारी, केवल कोर्ट को छोड़कर ये राज्य माने जाएंगे। और आर्टिकल नंबर 37 में कहा गया कि ये मूलभूत हैं लेकिन अप्रवर्तनीय होंगे। डीपीएसपी जो है वो हैं अच्छे, राज्य प्रयास करेगा इनको लागू करने का, बट ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लागू नहीं कराए जाएंगे। जैसे मूल अधिकार अगर आपको नहीं मिल रहा तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, बट इसके लिए आपको सुप्रीम कोर्ट जाने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट इसे लागू नहीं कर सकता। और 38 में कहा गया कि राज्य प्रयास जरूर करेगा, मैं इसे लागू करूंगा। तो फिलहाल यहां पे सही आंसर ये हो जाएगा। ये तो राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार है। और 39 में महिला पुरुष को समानता की बात की गई है। और आर्टिकल नंबर 38 में क्या कहा गया है? आर्टिकल नंबर 38 में कहा गया है कि हम प्रयास करेंगे समानता को बढ़ावा देने की, असमानता को कम करने की। और हाँ, डीपीएसपी लिए कहां से गए हैं? आयरलैंड से। Who had said the Constitution Assembly that the directive principle of government policy are like a check payable to a bank which is paid by bank at its convenience? अपनी सुविधा के अनुसार दे है। ये बात किसने कही है? केटी शाह जी के द्वारा कही गई है। किसके द्वारा? केटी शाह के द्वारा कहा गया है। ये ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की इच्छा पर छोड़ दिया गया है कि वो इसको पैसा देगा या इसको पैसा नहीं देगा। वीडियो लाइक कर लीजिएगा, पसंद आ रहा है ना, मजा आ रहा है ना? यस, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, चार दिन की जिंदगी, ज्यादा टेंशन मत लो। पता चले पढ़ते पढ़ते बीमार हो जाओ, कोई बीमारियां पकड़ ले, तो इसलिए सुरक्षित रहो, आई फ्लू से बचकर रहो, चश्मा लगाकर बाहर निकलो, दूसरे का सामान छुओ तो उसे थोड़ा सा सैनिटाइज जरूर कर लो। मतलब कुल मिला के सैनिटाइजेशन का धंधा अभी भी चलेगा। और हाइजीन तो होना ही चाहिए यार, जिंदगी में साफ सुथरा तो होना ही चाहिए। किस सन में भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य संविधान में शामिल किए गए? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर शामिल किए गए। कब शामिल किए गए? 1976 में, और बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 10 प्रकार के शामिल किए गए थे। अभी कितने? अभी 11 हैं, हो गया। चलते हैं फटाफट एक दो क्वेश्चन और कुछ कर लेते हैं।
राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से कौन सा गांधीवादी दर्शन पर आधारित है? मतलब फिलोसफी जो गांधी जी से आई है। गांधी जी क्या कहते हैं? गौ हत्या ना करो, मजदूरों का सम्मान करो, काम करो, माँ बाप का सम्मान करो, अहिंसा मत करो, और अहिंसा मतलब हिंसा ना करो, और लोगों की मदद करो, भेदभाव ना करो, और प्राकृतिक पर्यावरण के संरक्षण वगैरह की बात है। ग्राम पंचायत महात्मा गांधी का है, बराबर काम के लिए मतलब महिलाओं पुरुष के साथ कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, मजदूरों का संरक्षण, बिल्कुल सही बात है, उपरोक्त सभी है। और ये आपकी बात कहाँ के लिए, ये आर्टिकल नंबर 40 आया है गांधी जी की फिलोसफी पर, और मजदूरों के संरक्षण के लिए आर्टिकल नंबर 43 वाला, ये दोनों बातें 43 में है। और समान काल के लिए समान मजदूरी, ये आपका 39 में भी थोड़ा सा दिया गया है, equal pay for equal work. भारतीय संविधान का भाग चार किससे संबंधित है? भाग एक संघ राज्य क्षेत्र, भाग दो नागरिकता, भाग तीन मूल अधिकार, भाग चार DPSP directive principle of state policy. और इसे क्या कहा जाता है? बेसिक स्ट्रक्चर भी कहा जाता है, मतलब वेलफेयर स्टेट का इसे बेस माना जाता है। और राहुल सर की क्लास जरूर ज्वाइन कीजिएगा। राहुल सर की क्लास होती है मंडे ट्यूसडे सुबह दस बजे और आपका फ्राइडे सैटरडे होती है शाम को तीन बजे। फिलहाल आज के सेशन में मुझे यहीं तक रहने दीजिएगा, कल शाम को साढ़े नौ बजे फिर से मिलूंगा। और हाँ, मेरे शॉर्ट्स वीडियो जो आ रहे हैं उन्हें जरूर देखिएगा। आर्टिकल की पूरी पूरी एक सीरीज है, सर्च कीजिएगा आर्टिकल बाय हिमांशु यादव, अब तक 120 आर्टिकल आपको मिल चुके हैं, उनका स्वाद लीजिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा polity का मतलब। Tata bye, take care.